हेलो फ्रेंड्स सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल ग्यानी यूट्यूब एंड प्रेस बेल आइकन टु वाच अल टेक वीडियो अट वन प्लेस सब्सक्राइब करता हूं। सेयर फिल्मोरा 9 से मैं अपने वीडियो को एडिट करता हूं और सांधार एडिट कर पाता हूं और फिल्मोरा वांडर सेयर एक बहुत एक्स्ट्रीमली गूड सॉफ्ट्वियर अगर आपका बात करूं तो बहुत ही बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलते हैं और मैं यह नहीं कहता कि अगर आप बीगिनर है तो हो सकता है तो थोड़ा सा प्रॉब्लम आपको इसमें जा सकते हैं लेकिन जब इसमें कमफर्टेबल हो जाते हैं आप तो बहुत एजिली आप इसमें व होती हैं जब एक बार आप कस्टमाइज हो जाते हैं वीडियो एडिटिंग के साथ तो फिर आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होती है यहां पे और यहां पे ट्रीमिंग भी बहुत एजिए है और अब नेक्स्ट सॉफ्ट्वेर की अगर मैं बात करूं तो जिसके नाम से पता चलता है एडाउप प्रीमियर प्रो है और बहुत ही एडवांस लेवल का सॉफ्ट्वेर है और इसमें आपको हाई एंड लेवल की एडिटिंग देखने को मिलती है लेकिन अगर बात करूं यूजर इंटरफेश की तो इसका यूई थोड़ा सा आपको तफ लग सकता है आपको देखने में बिगिनिंग में आपको हो सकता है थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती इसमें लेकिन ओशन क्वाल्टी का ये वीडियो एडिटर है आपको जो कि मैक में आपको देखने को मिल जाता है साथी साथ विंडोज में भी एडिटर आपको देखन requirements में भी आप edit कर सकते हैं लेकिन अगर next software की में बात करूं दाविंसी resolve दाविंसी resolve तो इस software को अपने system या laptop में आपको edit करने के लिए high configuration का laptop या desktop आपको चाहिए होता है तो इस condition में आप इस software को तभी use कर सकते हैं जब आपके पास एक high end laptop हो या high end desktop हो गाइस बात करो दाविंसी resolve की तो यह आपको एक मुवी लेवल editing software आप प्रीमियर प्रो भी हॉलिवुड मुवीज लेवल एडिटर है हॉलिवुड मुवीज में भी एफेक्स create किया जाते है तो वहाँ भी डॉप प्रीमियर प्रो एंडविंसी रिजॉल्व का यूज किया जाता है लेकिन इनमें editing अगर आप beginner हैं अगर आप intermediate है तो हो सकता है कि इनमें आपको editing थोड़ी दोस्तों यहां पर अगर मैं बात करूं pricing की तो फिल्मॉरे की अगर बात करूं की अगर विल्मॉरे की लिस्ट्ट हो सकता है कि आप इसे फ्री में यूज़ कर सकते हैं आप इसका पेड वर्जन भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप फ्री वर्जन यूज़ करते हैं तो आपको वाटर मार्क देखने को मिलता है लेकिन अगर आप फ्री वर्जन नहीं यूज़ करना चाहते हैं अगर आप वाटर मार्क को नहीं चाहत कि क्या कन्क्लूजन है किस वीडियो एडिटर को आपको यूज करना चाहिए तो मैं आपको कहना चाहूंगा कि आपको विंडरसेयर फिल्मोरा को आपको यूज करना चाहिए तो दोस्तों इस तरह से बात करें consideration की है और value for money software की तो इस तरह में wondershare filmora wondershare filmora आपके लिए better software होने वाला है तो इस वज़े से मैं आपको recommend करना चाहूं का कि wondershare filmora को आप free में use कर सकते हैं as well as अगर आप इसे purchase करना चाहते हैं तो simply आप इसे under 5K में near about 3000 monthly or something you can see I will just show you all the prices about the software's तो आप देख सकते हैं आप purchase कर सकते हैं तो इस तरह filmora wondershare मेरी recommendation is filmora wondershare as well as आप Adobe Premiere Pro भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपका system configuration आप बहुत ही ज्यादा बेहतर है तो आप divinci resolve को भी यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों आसा करता हूं कि यह video आपके लिए काफी useful सावित हुआ होगा और अगर आपको यह video अच्छा लगा तो please comment box में comment करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा और filmora filmora के बारे में आप बताएं कि आपको यह software कैसा लगा और आप filmora अगर आप filmora में video editing करते हैं तो please comment करके बताएं हमें इसी तरह के related videos के लिए technical ज्यानी को subscribe कर लें ताकि इसी तरह के important videos हम आपके लिए provide करते रहें और अगर आप vehicle और auto mobile से भी related video चाहते हैं तो technical ज्यानी को subscribe करें जी हैं और thank you so much to watch this video see you in the next video